Hello friends, welcome to JK Academia. और आज हम बात करेंगे ICAR NET exam 2023 के लिए Agriculture Microbiology में कौन-कौन सी बुक बेस्ट होने वाली है। तो देखिए, जो स्ट्रेटजी फॉलो मैंने अपने नेट क्वालिफाई करने के लिए किया था, जिस बुक को मैंने रिकमेंड किया था अपने लिए खुद से ही, तो उन्हीं बुक्स को मैं आप सभी के लिए लेकर आया हूँ। तो आप सभी अगर इस स्ट्रेटजी के साथ तैयारी करेंगे तो डेफिनेटली श्योर आप फर्स्ट अटैम्प्ट में ही क्रैक करेंगे। तो देखिए, सबसे पहले बात करूंगा कि आपको किस तरह की बुक्स को परचेज़ करना है और आपके पास अगर बुक्स अवेलेबल होंगे, आप माइक्रोबायोलॉजी फील्ड से हैं तो ये बुक्स ऑलरेडी आपके पास अवेलेबल रहेंगी। तो यहाँ से हम सबसे पहले अपना आज का एक क्लास स्टार्ट करने वाले हैं, जिसमें आप सभी इन बुक्स को देख लीजिए, जिनके पास नहीं है वो परचेज़ कर लीजिएगा, जिनके पास अवेलेबल है वो इन बुक्स से अपनी तैयारी शुरू कर दीजिए। और आप सभी के जो एक तरह से मैं बता दूं हेल्प के लिए और आप सभी के एक अच्छे गाइडेंस के लिए, मार्गदर्शन के लिए हमने एक बैच अपना लॉन्च किया है अर्जुना 1.0। तो इस बैच को आप जो है ज्वाइन कर सकते हैं। 20 मार्च से ये बैच हमारा स्टार्ट हो रहा है। इससे पहले हमारा जो है अर्जुना बैच चला हुआ है। तो देखिए, सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि इस बैच की हमने जो फ़ीस रखी थी वो थी nine thousand nine hundred ninety nine rupees full syllabus के लिए। लेकिन अब सभी का ICAR NET examination open हो चुका है, तो सभी के लिए जो है फ़ीस जो है वो कर दी गई है four thousand nine hundred ninety nine. तो जो भी स्टूडेंट्स हमारे अर्जुना 1.0 बैच के साथ जुड़ना चाहते हैं वो हमें इस नंबर पर व्हाट्सअप करके कांटेक्ट कर सकते हैं। और देखिए, आपको ऑनलाइन बैच के लिए जो है अगर प्लेटफॉर्म चाहिए, यानी कि आई Agriculture Microbiology का बैच हमारा चला हुआ है, तो आप इस नंबर पर हमें व्हाट्सअप कर सकते हैं। और ये ध्यान रख लीजिए कि आपको लगभग 50% ऑफ दिया जा रहा है हमारे जो अर्जुना 1.0 बैच के लिए, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे तैयारी अपनी पूरी कर सकें टाइम से पहले। एग्ज़ाम की अगर बात करें तो अप्रैल में जो है आपका, देखिए मार्च में जो है ये फॉर्म निकल चुके हैं, अप्रैल मई, मई के आसपास आपको एग्ज़ाम होने के चांसेस हैं। तो उससे पहले आपको सिलेबस कवर अप करना है, कुछ स्ट्रेटजीज़ चाहिए, तो वो सारी आपको यहाँ पर मिलेंगी। अर्जुना 1.0 बैच में आपको जो है टोटल सिलेबस की क्लासेस मिलेंगी, आपको मॉक टेस्ट मिलेंगे, ओके, आपको प्रीवियस ईयर एग्जाम्स पेपर्स के अकॉर्डिंग जो क्वेश्चन आए हुए हैं वो आपको कराए जाएंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हमारा आज का वीडियो, कौन-कौन सी बुक्स आपके लिए बेस्ट होने वाली है उन सभी बुक्स को हम देख लेते हैं। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले जो आपको मैं बुक रिकमेंड करूंगा ICAR NET Agriculture Microbiology के लिए, तो वो बुक है हमारी दुबे महेश्वरी सर की जो बुक है टेक्स्ट बुक ऑफ माइक्रोबायोलॉजी। आप सबसे पहले इस बुक से स्टडी कीजिए, क्योंकि इस बुक में आपका ICAR NET SRB का कंप्लीट सिलेबस जो है इंक्लूड है। ये बुक जो है आपको प्रॉपर वे में सारा सिलेबस प्रोवाइड करने की जो है कैपेसिटी रखती है। तो सबसे पहले आप जो है text book of microbiology R C Dubey D K Maheshwari book आपके पास होनी चाहिए इस एग्ज़ाम्स के लिए। उसके बाद मैं बता दूं कि ये इसका जो है न्यू एडिशन है, फिफ्थ एडिशन, ये इसका फिफ्थ एडिशन ही दूसरे कवर अप में है। तो दोनों कवर की आपको जो भी बुक मिले आप ले सकते हैं। तो text book of microbiology Dubey Maheshwari आप ICAR NET 2023 के लिए परचेज़ कर सकते हैं। दूसरी बुक है, अगर आपको वन लाइनर एमसीक्यूज़ की प्रैक्टिस करनी है माइक्रोबायोलॉजी के लिए, तो ये एक बेस्ट बुक है पुरुषोत्तम कौशिक और कीर्ति कौशिक डॉक्टर हैं जो दोनों ही डॉक्टरेट हैं, तो इनकी आप बुक जो है परचेज़ कर सकते हैं। तो इस बुक से आपको वन लाइनर और एमसीक्यू की बहुत ज़्यादा हेल्प मिलने वाली है। फिफ्थ एडिशन परचेज़ कीजिएगा, इसका फिफ्थ एडिशन जो है चल रहा है अभी। इसके बाद आप प्रैक्टिकल माइक्रोबायोलॉजी बुक आपके पास होनी चाहिए, क्योंकि आपके सिलेबस में कुछ पोर्शन जो है प्रैक्टिकल से रिलेटेड भी है, तो वहाँ पर आपके पास जो है आर सी दुबे और डी के महेश्वरी सर का ही प्रैक्टिकल माइक्रोबायोलॉजी बुक होना चाहिए। और इसके बाद बात करेंगे कि अगर आपको कोई टॉपिक कहीं नहीं मिलता है तो डेफिनेटली श्योर है कि आपके पास जो है विले सैंडमैन और वुड का प्रेस कोट होना चाहिए। तो विले सैंडमैन वुड का प्रेस कोट में आपको जो बचे हुए टॉपिक्स हैं वो मिल जाएंगे। तो यहाँ पर मैंने आपको चार बुक रिकमेंड की हैं। इन चारों बुक से ही I hope कि ये चारों बुक आपके इस बार के नेट एग्ज़ाम के लिए सफिशिएंट है। ज़्यादा बुक परचेस करने की ज़रूरत नहीं है, ज़्यादा कुछ लेने की ज़रूरत नहीं है। ये बुक्स आपके पास होंगी तो डेफिनेटली श्योर है कि आप पूरा सिलेबस कंप्लीट कर लेंगे। तो ये बुक्स मैंने आपको रिकमेंड किया है। इन बुक्स के साथ स्ट्रेटेजी कैसे करनी है, कैसे स्टडी करना है, ये सब मैं आपको यूट्यूब पर आगे क्लासेस देता रहूँगा। और अभी जो है हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियोस अच्छी लगे तो सभी फ्रेंड्स को शेयर कीजिए, ताकि ज़्यादा के पास इस चीज़ को पहुंचाया जा सके कि किस तरह से उनको भी एक बेस्ट बुक खरीदने का या बेस्ट बुक लेने का जो है एक तरह से डिसीजन मिल सके। तो स्टूडेंट्स मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। और हम आपको बता दें कि हमारा सिलेबस एनालिसिस का जो वीडियो है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, आप जाके माइक्रोबायोलॉजी सिलेबस में आपको क्या-क्या पढ़ना है वो देख सकते हैं। साथ ही साथ हमारे यूट्यूब चैनल पर हमारी एट क्लासेस माइक्रोबायोलॉजी की ऑलरेडी अपलोड की गई हैं, तो आप वो भी देख सकते हैं। प्लेलिस्ट है ICAR NET agriculture microbiology के नाम से, उस प्लेलिस्ट में जाकर आप सभी वीडियोज़ को देख सकते हैं। तो फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए पढ़ते रहिए, स्वस्थ रहिए। जल्दी ही हम आपको और भी अच्छी अच्छी चीज़ें icar net के बारे में बताएंगे।